नमस्कार साथियों, डॉक्टर उमंग खरना हुए उपएति क्लिनिक केस प्रोग्राम में आपका स्वाकत है साथियों आज हम बात करेंगे उस विशही की जो पूरे परिवारों को खतम कर देता है हम बात करेंगे तमबाकू खाने और सिग्रेट पीने के विशह में कुछ वक्त पहले की बात है आज से महिना पहले की बात मैं दिल्ली गया था दिल्ली गया था तो वहां पर जैसे हम एरपोर्ट पर उत्रे अंदर आये जो उनका टर्मिनल होता है उसमें आये तो हमने देखा कि उसमें एक कमरा बना हुआ है कांच का कमरा है और उस कमरे में क्या लिखा है किर्पया सिग्रेट इस कमरे में आके पीए मैं देखके आश्चर रिचकित रहे गया कि एरपोर्ट पे सिग्रेट पीने के लिए भी अलग कमरे की सुविधा है और वो आश्चर और बढ़ता गया जब हमने देखा कि वहां कमरा हॉस्पुल है मतलब लड़के लड़कियां इतने ज्यादा संख्या में वहां पे सिग्रेट पी रहें दी कि और लोगों के अंदर आने की जगा नहीं थी मैं इस इस्तिशी से हत्प्रव रहा इसके वारे में सोचता रहा और तभी है प्रण करा कि वीडियो हम कभी न कभी बनाएंगे जो आपको इस बुराई से दूर होने मदद करें अगर वास्तर में आप अपनी मदद जीवन में करना चाहते हैं तो और अपने परिवार की कु मतलब जैसा मैं एनलाइज कर पा रहा था जब मैं गैली से निकला सामने से तो मैं एनलाइज कर पा रहा था कि यह सब पढ़े लिखे लोग थे वेल सूटेट थे यह लड़के-लड़किया मुल्टी नेशनल कंपनी में होंगे इतका थनखा सतर अस्ति हजा लाग देड़ला लाग रुपा महिना होगी और कुछ की नहीं भी होगी क्योंकि सिग्रेट तो किक्से वाले से लेके आये सदिकारी तक कोई भी पी सकता है लेकिन वो जो हाउस फुल कमरा था वो आज तक हमें याद है और मैं दोबारा कभी दिल्ली जाओंगा तो उस कमरे के सामने से फिर से गुजरूँगा जरूर ये देखने के लिए कि क्या सरकार ने और अगल आसपास एक कमरे के पर वस्ता कर दी कि कैसे पीने वालों की संख्या तो बढ़ती जा रही है यहाँ प्रियास हमारा है यह वीडियो कि उस संख्या वो खतम करने में मैं अपने जो मदद कर सकता हूँ कांटी मिशन करता हूँ वो कर दूँ यहाँ वो समाजिक बुराई है जो करता है उसको नहीं छोड़ती है और उसके घरवालों को नहीं छोड़ती है आपको जानकारी के लिए बता दूँ कि हिंदुस्तान में 6 लाख लोगों की मौतें सलाना सिग्रेट पीने से होती है और 6 लाक लोगों की मौतें, पैसिव स्मुकिंग या जो सिगरेट पी रहोता उसके साथ रहने या चलने से होती है तो इतनी बड़ी यह समाजी बुराई है आज कल एक सिगरेट 10 रुपए की आती है, इससे कम नहीं आती और एक तरफ हम लोग बात करते हैं, बड़ी महंगाई है और दोसी तरफ हम लोग सिगरेट पीने में पीछे नहीं रहते हैं, मसाला खाने में पीछे नहीं रहते हैं आज हम आपको बताएंगे इस बुराई को दूर करने की अपने घर से और अपने समाज से तसकारगर होमियोपेटिक दवाएं दवा बताने से पहले साथियों बता दें यहां दवाएं आपकी जानकारी के लिए हैं कोई भी दवा बिना कुछल चिकिशक से पूछे ना लें क्योंकि आपके सिम्टम भिन हो सकते हैं आपके बीमारी से लेकिन यहां वीडियो एक प्रयास है इस समाजिक बुराई को खतम करने का हर आदमी कहता है कि सिगरेट पीना छोड़ो तंबाकू खाना छोड़ो लेकिन बात यह है कि इसको कैसे छोड़ा जाए पचास परसेंट आप अपनी मदद खुद करिए यानि अपने विलपावर को स्ट्रॉंग करिए सिगरेट छोड़ने के लिए और पचास परसेंट हम आपको कारगर दमाय बताते हैं इस बुराई से सामाजिक पारिवारिक बुराई से बाहर निकलने की आप दोनों काम साथ में करिए देखे कि आपके बुराई कैसे छूड़ जाएगी और आपकी मेहनत का जो पैसा है वह आपके परिवार के काम के लि साथ ही हूं सबसे इंपर्टेंट दवा जो होमियोपैथी में है या सबसे बहतर दवा जो होमियोपैथी में है तंबाकू की लग छोड़ने की वहाँ है आर्षनिक अल्बम एक टॉप मेडिसिन है जो आप जिसको लेने से आपका इंसाइटि यानी बिचायनी खतम हो जाती है जब आप तंबाकू छोड़ने पिर आपको अछंव कौष उल्घन होने लगती अपको डर होने लगता आपको घबढ़ाहट होने लगती है और रात में आपकी तकलीफें बढ़ती हैं तो इन सब सिम्टम्स के लिए आर्षनी के आलबम सबसे अच्छी दबा होती है आर्षनी के आलबम उजिस्टी में आपकी बहुत अच्छी दबा है अगर आपको तंबाकु छोड़ने के प्रयास में बेचैनी हो रही है घबड़ाट हो रही है, उल्जन हो रही है रात के बारा बजे के बाद आपकी तकलीफें पढ़ रही है और आपको थोड़े थोड़े वक्त पे पानी पीने की इच्छा हो रही प्यास लग रही है तो अगर यहाँ सिम्टम आप में हैं तो आपकी ड़क अफ़ चोईस आर्सनीक आलबम है आप आर्सनीक आलबम 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बाल लेके बहुत असानी से अपनी तंबाकु खाने की गंदी लग को छुड़ा सकते हैं वह लग जो आपके बीवी वच्चों परिवार सब के लिए घातक है आप तो तंबाकु खा रहे हैं अपने को नुकसान पहुचा रहे हैं साथ में आप अपने परिवार को भी नुकसान पहुचा रहे हैं तो यहां दवा आपकी उसमें मदद कर देगी आपके परिवार को बचाने में भी और आपको बचाने में भी एक इस्थिति आती है साथियों और यहां मरीज का सबसे पहला वर्ड्स होते हैं क्लीनिक आने पर कि डक्टर साब को ऐसी दवा बता दीजे कि तमाको खाने की इच्छा ही ना हो सिगरेट पीने की इच्छा ही ना हो खुमियोपैती में इसका बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है प्लैंटेगो अगर आप प्लैंटेगों मदर टिंचर 20 डॉक्स आदे कप पानी में तीन बार लेते हैं यानि 20 बून सुबा बीद बून साम और 20 रात इस मदर टिंचर को लेते हैं तो आपकी इच्छा ही खतम हो जाएगी तमाको खाने की तो आप प्लैंटेगों लीजे इस समाजिक बु आपको छोड़िया और अपने को स्वस्थ करिया फिर साथिमें दवा आती है जो आपको जो इच्छा होती है तंबाकू का किसी भी रूप में सेवन करने की चाहिए वो सिगरेट के फॉर्म में हो चाहिए वो तंबाकू के फॉर्म में हो चाहिए वो मसाले के फॉर्म में हो जो इच्छा होती है उसको कम करने की और वहां बहुत कारगर दवा है आडिका जी हाँ काम तोर पर जानते हैं कि आड़निका चोट में काम आती है घाओ में काम आती है लेकिन आड़निका होमियोपैथी में तंबाकू खाने की लट को कम करने की बहुत कारगर दभा है तो अगर आपको तंबाकू खाने के लट है उसकी मतला आपको चाहिए ही चाहिए वह वाली पर और साथ में इसी तरह से आप तंबाकू को छोड़ सकते हैं एक सिटी आती है साथियों कि आपने इत्ती ज़्यादा सिग्रेट पी या इतना तंबाकू का सेवन करा कि आखे कम जोर हो ने लगी आपको वीकने साने लगी विजन में अगर यहां सिटी आप में है तो इसको करने की भी होमेपेटी बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है फॉस्फॉरस आप फॉस्फॉरस वारियंके तीन खुराग पच्पच मिट के फासले पर भी कि ले सकते हैं आप देखेंगे कि आपका जो है वहां एक और सिम्टम होता है इसमें हेर फॉस्फॉरस के मरीज का हेर फॉल भी बहुत होता है तो अगर आप ऐसी स्थिती देखते हैं तो आपके ड्रग फॉस्फॉरस है इसकी वान यह पावर में तीन खुराग पच्पच्पच्पच्पच्पच्ट के फासले पर वीकली लेकर आप अपने को ठीक कर सकते हैं और तंबाकू की आदत को चुड़ा सकते हैं और अपने विजन को पुना बहतर पात कर सकते हैं अपनी आइसाइट को स्ट्रॉंग कर सकते हैं फिर एक सिटी आती है सातियों कि आप ने जब तंबाकू छोड़ने को सिसकरिया सिग्रेट पीना चोड़ने को सिट्रेस में आ गये तो अगर आप तंबा हैं जब आपको स्ट्रेस हो रही है तंबाकू छोड़ने पर तो आपकी ड्रग ऑफ तर चॉइस एकोनाइट है एकोनाइट थर्टी दो दो पून दिन में टीन बाल लेके आप लाप प्राप्त कर सकते हैं फिर एक सिटी आती है जिससे हम सब बाकिफ हैं जो यह तंबाकू सिघ्रेट किन वालों में होती है कि आपको मोशन नहीं पास होता कभी किसी देख को कि भयाई पुरी चीजह इसको छोड़ दो तो व्यवक्ति कह देता है डग साथा framework को सुव। सब्सक्राइब यां इस्तिती में आप पास होता है बिना चुछेफ्ट से पातु में होता ह्यां। वस्तिति से लेन व्यूमें कठेव कफ्यक से दवय के कम हो गयी रवी टाइब यह सिगरेट पीए आपको स्टूल यानि मोसन पास होने लगा एक सिती आती है सातियों बहुत लोगों में जो तंबाकू खाते हैं या तंबाकू छोड़ने कोशिज करते हैं कि उनके हाथ पैठंडे हो जाते हैं तो अगर यहां सिती आप में है कि आपका हाथ पैठंडा हो गया बिल्कुल extremities आपकी cold हो गई हैं आपको बहुत ज़्यादा anxiety है और बहुत ज़्यादा restlessness है तंबाकू छोड़ने पर तो उससे सिती को ठीक करने की बहुत अच्छी जबा टबैकम है आप टोबैकम वन एम पावर की तीन खुराग पच्पच मिट के फासले पर वीकली ले ल कियेगा शायद यह आपकी बहुत मदद कर देगी अगर आप अपनी मदद करना चाह रहें तो एक इस्तिती आती है साथियों कि जब आप तंबाकू की लग छोड़ने की कोशिस करते हैं तो आपको उकाई आने लगती है नौजी आ होने लगता है वामिटिंग का sensation होने लग गप between ले सकते हैं योजीनिया वह दवा है जो आपके तंबाकू छोड़ने की सिटी में जो आपको उकाई आती नौजिया आती उसे सिटी को को खतम करके आपको समाने रूपस से तंबाकू छोडने में मदद कर देगा आपको उकाई नहीं आएगी आपको उल्टी नहीं आएगी फिर एक सिति आती है साथियों तुबैको क्रेविंग की छोड़ने की या इस सफर के बीच की सिति जब आप तंबाकू छोड़ रहे होते सिघ्रेट पीना फोड़ रह ओते हैं पागल पन की मीडेनिस की इस्थिति अगर वह स्थिति को साथी हों तो इस स्थितिसी निफटने के लिए अपने अपने इमोशन को कंट्रोल करने के लिए अपने इंख्या और शेर्टमान ज्टार्पर खत्व करने के लिए बहुत अच्छी दभा है स्टैफिस सेट लिया आप श्टैफिस सेग्रिया थर्टी दोस्ती दोर दून दिन में तीन बार ले लें आप देखेंगे कि आपका जो ये बिचैनी उल्जन पागलपन वाली इस्थिती तक जो है वहाँ खतम हो गई और आपको तंबाकू छोड़ने में सिगरेट छोड़ने की समाजिक बुराई को छोड़ने में बहुत मदद करें एक स्टेडी में साथियों देखा गया है कि जो लोग तंबाकू या सिगरेट जादा पीते वो हट के मरीज बहुत जल्दी हो जाते हैं तो अगर आप ने तंबाकू का कभी सेवन करा है हम यह नहीं कहें कि आप कर रहें क्योंकि हम उमीद कर रहें वीडियो देखने से पहले ह दौरान आप यह प्रण ले चुके होंगे कि आप तंबाकू खाना छोड़ देंगे तो यदि आपने कभी तंबाकू बहुत ज़्यादा ली है या सिगरेट बहुत पी है और आप हर्ट के मरीज हैं तो उस सितिती को ठीक करने के हमें पैटी में बहुत कारगर दबा है और दबा का ना में इस पाइजीलिया आप इस पाइजीलिया थर्टी पावर में दो दो बून दिन में तीन बाल ले लें आप देखेंगे कि आपका तंबाकू खाने की लग भी छूड़ गई और आपको जो हर्ट के डिजिस हैं वहां भी ठीक होने लगे और आप अपने को बह उसने बहुत सिग्रेट पी है और झाला सीग्रेृट मीने के बा उसके बाटी में ढखिस सीटी आ गई है तो यहां इस्तिती कि अपने किसी भाई में हो तो उस इस्तिती को निपटने के लिए यानि शरीर को डीटॉक्सिफाई करने के लिए जो सिग्रेट पीने का बैड इफेक्ट है उसको खतम करने के लिए होमियोपेथी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है नक्सवोमिका हम लोग आम तोर पेट को ठीक करने में लिए नक्सवोमिका लेते हैं धियां उसको डीटकसवाइग करने की स्वस्थ कर सकते हैं और एक बार बोडी स्वस्थ हो जाए तो आगे सीगरेट ना पीए एक सिती आती है सातियों तंबाकू खाने वालों में और सीगरेट पीने वालों में कि उनका पेट हमेशा खराब रहता है अगर यह सिती आप में है तो इसके लिए आप दो काम कर लिए कि एक काम तो आप इसको तुरंती इस बुराई को खतम कर दीए तंबाकू को और सीगरेट पीने को और सीप्या थाटी पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले लिए या बहुत अच्छी दवा है क्रेविंग को भी खतम कर सकते हैं और सेंपो भी ठीक कर सकते हैं फिर एक सिती आती है साथियों कि आपने सीगरेट पीना छोड़ने की कोशिश करी और जब आपने एक आज दिन सीगरेट नहीं पी तो आपके सर में भैंकर दर्थ होने लगा हैडेक होने लगा तो अगर यह यह सिती आप में हो कि जब आप सिगरेट चोड़ने की कोशिश करते हैं तो आपको बहुत ज्यादा हैडेक होता है इतना है होता है कि लगता है सर को पूरे सरील से अलग कर दिया गया अगर यह सिती है आप में हो तो इस सिती से निपटने के लिए और आपको टुबैको की लग को छोड़ने के लिए शिग्रेट की लग को छोड़ने के लिए बहुत कारगर दफाए डैफने इंडिका आप डैफने इंडिका 30 पावर में दो दूबून दिन में तीन वाल ले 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 आप देखेंगे कि आपका टुबैको की लग भी छोड़ गई सिग्रेट पीने की लग भी छोड़ गई उसकी हैबिट भी खतम हो गई और आपके सर में दर्द भी नहीं हुआ डैफने इंडिका में इतना ज़्यादा सर में दर्द होता है कि लगता है सर को पूरे बॉड़ी से अलग कर दिया गया तो अगर आपको हैडेक है सिवियर है और जैसे ही आप पता होगा कि जब आप तंबाको या सिग्रेट खाते हैं आपके आइसाइट में बहुत बुरा इफेक्ट डालती है और उसी में एक इस्तिति आती है कि जब आपकी ऑप्टिक नर्फ सूच जाती है इडियमा हो जाता है और आपकी डिपलोपिया यानि डबूल विजन हो ज दवा का नाम है प्लंबम मिटैलिकम प्लंबम मिटैलिकम 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार आप ले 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 आपका जो डिपलोपिया हो रहा है डबूल विजन हो रहा है और जो इडेमाफ अप्टिक नर्व हो गया यहां भी खातम हो जाएगा और प्लंबम मेट क सब्सको दूर करने की बहुत अच्छी दवा है तो इन दोनों स्थितियों में प्लंबम मेट को लेकर लाग कर सकते हैं फिर एक इस्थिति आती है साथियों कि आपने सिग्रेट छोड़ने कोशिश करी टूबैको ना लेने की कोशिश करी और आपको मोर्स्विंग्स होने लगे आपको डिप्रेशन होने लगा तो अगर यहाँ इस्थिति आपके हो कि जब आप सिग्रेट या टूबैको छोड़ने कोशिश करते हैं तो आपको मोर्स्विंग्स होने लगते हैं आपको डिप्रेशन होने लगता है तो उस इस्थिति को ठीक क करने की और आपको शिगरेट को छोड़ने में मदद करने की बहुत अच्छी रवा है इंगनीशया अमारा आप इंगनीशया अमारा 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार उस इस्थिति में ले सकते हैं कि जब आपको बहुत ज़्यादा मूर्ट स्विंग्स हो रहे हो डिप्रेशन आ रहा हो नींद न आ रही हो तो अगर ये तीन इस्थितिया हैं डिप्रेशन मूर्ट स्विंग्स और इंसोम्निया यानी नीद न आ आना टुबैको छोड़ने के खारण तो इनीशया हमारा आपकी ड्रग अव हो जाती है तो अगर डिप्रेशन और इंजाइटी दोनों चीजें एक साथ आपको हो रही है सिग्रेट छोड़ने पर या टुबैको को इंटे को खतम करने पर तो उसको ठीक करने की हुमियोपैथी में बहुत कारगर दबा है और दबा का नाम है काली फॉस आप काली फॉस आप देखेंगे कि आपका सिग्रेट भी छूड़ गई और आपको एंजाइटी और डेप्रेशन नहीं हुआ फिर साथी है कि आपको सिग्रेट छोड़ने के जब आपको सिस करते हैं सिग्रेट छोड़ देते हैं कुछ दिन तो एक इंपोटेंसी डिवेलप हो जाती है तो होमियोपैथी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है लाइको पोडियम आप लाइको पोडियम क्लेवेटम थर्टी पावर में दो दो बून दिन में तीन वार उसे सिटी में ले लें जब आप देखते हैं कि आपने सिग्रेट छोड़ी टुबैको छोड़ा और हैं और यहां दवा लेके आप अपनी ताकत को पा सकते हैं और आप निश्चिंती से सिग्रेट या तंबाकू का सेवन बढ़ कर सकते हैं फिर एक इस्तिती आती है सातियों कि जब आप सिग्रेट छोड़ने कोशिस करते हैं कुछ लोगों में तो उनकी धड़कन बढ़ जा कि नेलीस थर्टी पावर में दो दुबून दिन में तीन बार उसे सिग्रेट छोड़ने का या तुबैको का इंटे खत्म करने का प्रयास करते हैं वैसे ही आपको पैल्पिटेशन यानि धड़कन मैसूस होने लगती है उसे सिग्या बहुत कारगर दवा हुम्योपैथी मे लाइकोपस है यहां आप एक बार कोशिस करें आप देखेंगे कि आपकी धलकन भी नार्मल हो गई और आपको कोई नुकसान भी नहीं हुआ फिर एक स्थिति आती है साथ क्यों बड़ी अजीबो गरीब स्थिति है कि मरीज जो है वो तंबाकू तो खाना चाहता है सिग्रे तो इस सिति को ठीक करने हों में पहती है बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है लोवीलिया इंफ्लाटा अगर आपने सीग्रेट पी है कि आपकी सांस फूलने लगी आप एस्टमेटिक हो गए हैं और आपको नबाकू खाना तो अच्छा लगता है सिग्रेट पीना तो तो अच्छा लगता है उससे आपको सुकून मिलता है लेकिन उसकी महक आपको बहुत बुरी लगती है तो आपकी ड्रग दा चॉइस लुबिलिया इंफलाटा है यहां आपके सिग्रेट छोड़ने में भी मदद करेगी अगर यहां सिम्टम आप में है और आपके एस्थमा को करना छोड़ दिये और आपका मसल में वीकने साने लगी तो इससे सिती को भी ठीक करने की हुम्योपैथी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है एसीडम यूराटिकम एसीडम यूराटिकम थर्टी पावर में दो दो पून दिन में तीन बाल लेने से आपका सिग्र की सिग्रेट भी खतम हो जाएगी इच्छा भी खतम हो जाएगी और आपको जो मस्कुलर वीक्ने साहिवा खतम हो जाएगे और आप अपना एनरजी और विगर पूरी तरह वापस प्राप्त कर लेंगे यह साथियों को दवाएं थी आपको तंबाकू या सिग्रेट छुडाने की लत को खत्म करने की यहाँ ऐसी बुरा ही है साथियों जो आपको ही नहीं आपके परिवार को भी खत्म करती है आज कल एक सिग्रेट दस रुपए की होती ही महेंगी सिग्रेट हो गई है शायद इन में से कोई दवा आपकी मदद कर दे एक बार आप इसमें से अपने सिंटम को देखके समझ के किसी डॉक्टर से जरूर मिलिएगा और जल्दी से जल्दी इस बुराई को छोड़ दीजिएगा अगर साथियों आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक करिएगा अपने चैनल को आपने सब्सक्राइब करा होगा आपने साथियों से इसको सब्सक्राइब करने को बोलिएगा और बेल नोटिफिकेशन बटन दबा कर सबसे पहले हमारा सबसे नया वीडियो पाते रहेगा अगर आपके मन में कोई क्वरी हो तो आप हमारे बॉट्साइप नंबर 94-915-786-300C पर या यूट्यूब नोटिफिकेशन पैनल में लिख कर भेर दीजेगा आपको उचित जवाब देने का पूरा प्रयास करेंगा आपका साथ रहने के लिए, साथ देने के लिए इस वीडियो को शेर करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए और एक अभियान के रूप में इस वीडियो को आगे बढ़ाने के लिए बहुत बहुत आवाद धन्यवाद बहुत आवाद झाल झाल